नमस्कार, Unacademy के इस ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका अभिनंदन है। Rajasthan 360 पे आपका फिर से स्वागत है। Crack RPSC with India's largest learning platform, get plus subscription and access unlimited live and recorded courses from India's best educators. Get subscription. Prepare for all Rajasthan state exams with India's largest learning platform. Get plus subscription and access unlimited live and recorded courses from India's best educators. Get subscription. मेरा नाम Damodar Prasad Sharma है। मैं एमए हिस्ट्री, बीएड और हिस्ट्री से नेट भी हूँ। टीचिंग एक्सपीरियंस 15 इयर्स का है। मैंने 2018 में टीचर एग्जाम भी क्लियर किया है। तो यदि आप लर्निंग ऐप कोर्स खरीदते हो Unacademy पे तो आपको मिलेंगे डेली लाइव क्लासेज, जिसके बाद में आप अपने एजुकेटर के साथ चैट कर सकते हो, उनके साथ डिस्कशन कर सकते हो, अपने डाउट पूछ सकते हो और आंसर पोल में भी भाग ले सकते हो। जो स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज रहेंगे वो सारे जो कोर्स है वो आपको एक लाइन में मिलेंगे, वो आपके एग्जाम सिलेबस के अनुसार, तो वो आपको बेस्ट प्रिपेयरिंग में मदद करेंगे। लाइव टेस्ट एंड क्विजेज मिलेंगे। दरअसल इसमें आपको अपनी प्रिपरेशन के हिसाब से मॉक टेस्ट दे सकते हो और अपने परफॉर्मेंस का एनालिसिस कर सकते हो। अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा। एक बार आप सब्सक्रिप्शन ले लोगे तो उसके बाद में लाइव और जो रिकॉर्डेड कोर्सेज है वो आपको मिलेंगे, तो आप उन्हें कंफर्ट तरीके से किसी भी डिवाइस पर देख सकते हो। अपने पसंद के सभी शिक्षकों के साथ आप मोबाइल या लैपटॉप में किसी भी समय किसी भी जगह से अध्ययन कर सकते हैं। यदि आप किसी भी लाइव वीडियो को फिर से देखना चाहते हैं तो आप कभी भी रिकॉर्ड रूप में वीडियो देख सकते हैं। सभी कक्षाओं के बाद क्लास नोट्स दिए जाते हैं। प्रत्येक चौथी क्लास एक डाउट क्लियरिंग सत्र होती है, यानी जो भी चौथी क्लास होगी ना उसमें डाउट क्लियरिंग होगा, जिसमें चल रहे विषयों से संबंधित आपके सभी डाउट्स को दूर किया जाएगा। तो अभी Unacademy का फ्री प्लान चल रहा है, जिसमें आपको आ, मिलेंगे 50 plus top educators, 50 plus free live classes every week with live doubt clearing, यानी डाउट क्लियरिंग लाइव होगा आपका। वीकली फ्री मॉक टेस्ट होंगे, फ्री लाइव क्विज होंगे जिसमें 20,000 प्लस क्वेश्चन होंगे। Daily T twenty free live quiz होंगे जिसमें 20 क्वेश्चन आपको 20 मिनट में करने होंगे।
ठीक है। तो ACF free revision camp भी चल रहा है, जिसमें कि आपके सारे सब्जेक्ट जैसे modern history, Indian art and culture, Rajasthan history, Rajasthan culture, ठीक है ना, सारे इसमें हो रहे हैं। इंग्लिश, करंट अफेयर्स, साइंस, ठीक है। और उनकी डेली टाइमिंग दी गई है, जिसमें आपको थ्योरी रिवीजन के लिए मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे होगा और ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को एमसीक्यू प्रैक्टिस होंगी। तो इसीलिए ACF revision करने का यह ब्रह्मास्त्र है। तो फ्री रिवीजन कैंप को आप ज्वाइन कीजिए, अभी ज्वाइन कीजिए unlimited ultimate 25 days free revision camp को। तो इसमें आपको मिलेगा daily guidance from top educators, revision with theory and live MCQ practice, live doubt clearing, language Hindi, all subjects covered हो जाएंगे। Download the Unacademy app now and use DPS10 to unlock free plan. ठीक है, DPS10 को आपको अनलॉक, मतलब आप फ्री प्लान लेना चाहते हैं ना, तो DPS10 code का यूज करना है और अपने प्लान को जो फ्री करना है, तो ठीक है ना। तो मेरा कोड जरूर यूज करना DPS10। तो Unacademy Learning App को आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर पर जा करके, ठीक है। तो free classes versus plus classes में क्या फ़र्क है कि फ्री क्लास में तो आपको लिमिटेड सिलेबस कवर होता है, जबकि प्लस क्लास में आपका कंप्लीट सिलेबस कवर होगा। फ्री क्लास में आपके ओकेजनल प्रैक्टिस टेस्ट होंगे और प्लस क्लास में आपके अनलिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट होंगे। फ्री क्लास में आपके ओकेजनल पीडीएफ या नोट्स होंगे और प्लस क्लास में अनलिमिटेड पीडीएफ या नोट्स होंगे। लिमिटेड डाउट सॉल्यूशन होगा फ्री क्लास में और प्लस क्लास में आपके सारे जो डाउट है ना वो सॉल्यूशन किए जाएंगे टॉप एजुकेटर के द्वारा, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है कि इसमें जो प्लान्स हैं उसमें 12 मंथ का प्लान सबसे अच्छा है। आपको स्क्रीन पर देख रहे हैं 12 मंथ का जो प्लान है उसके लिए 7000 रुपीज़ है, ठीक है ना। लेकिन यदि आप मेरा कोड DPS10 use करते हो तो इसमें आपको मिलता है 10% डिस्काउंट, ठीक है। और ये जो कोर्स है यानी 7000 का आपको पड़ेगा 6300 रुपीज़ में। 24 मंथ्स का प्लान भी बहुत अच्छा है, ये दरअसल 8400 रुपीज़ का है, ठीक है ना। और इसमें यदि आप मेरा रेफरल कोड यूज़ करते हो DPS10 तो इसमें भी आपको मिलेगा 10% डिस्काउंट और ये आपको पड़ेगा 7560 रुपीज़ में। तो अभी है ना कोर्स भी चल रहे हैं, RS फाउंडेशन कोर्स चल रहा है जिसके जो बैच हैं वो स्टार्ट हैं। तो ये 15 फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं और ठीक है ना, जो 15 फरवरी है ना वहाँ से स्टार्ट होंगे, ठीक है, याद रखना है आपको। और एक प्रकार से कह सकते हैं कि जो कोर्सेज हैं ये काफ़ी अच्छे हैं आपके लिए। ये 12 मंथ का है, 5 फरवरी तक चलेंगे, बाद में अगले साल 5 फरवरी तक।
ठीक है, इसमें आपको देखो टॉप एजुकेटर है, कंप्लीट प्री प्लस मेंस पूरा कंप्लीट है, डाउट सोल्विंग सेशन भी होगा, साप्ताहिक क्विज और प्रैक्टिस होंगे। मतलब बहुत अच्छा कोर्स है आरएस के लिए। ठीक है, अभी जैसे एसआई भर्ती भी आई हुई है, आपको पता आरपीएससी के द्वारा जारी की गई है, उसके लिए भी कोर्स है। और ये जो कोर्स है ये पाँच महीने का है, यानी पंद्रह फरवरी से स्टार्ट होगा और ये तीस जून तक कोर्स चलेगा। तो इसमें टॉप क्लास के एजुकेटर होंगे, जिसमें आपको कंप्लीट गाइडेंस मिलेगी, डाउट सोल्विंग सेशन मिलेंगे और साप्ताहिक क्विज मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए। ठीक है, अभी क्रैश कोर्स के लिए भी चल रहे हैं, रीट लेवल सेकंड के लिए साइंस मैथ्स एंड सीडीपी। ठीक है, और रीट लेवल सेकंड के लिए सोशल स्टडीज एंड सीडीपी, मतलब सारे चल रहे हैं इसमें कोर्स। तो ये जो स्टार्टिंग हो रहे हैं पंद्रह फरवरी से और ये बाईस अप्रैल तक चलेंगे। ठीक है ना, यानी जो क्रैश कोर्स है ये कब से स्टार्ट होंगे, पंद्रह फरवरी से लेकर के बाईस अप्रैल तक। तो जल्दी से इस क्रैश कोर्स को ले, ले लीजिए। इसमें आपको मिलेगा टॉप एजुकेटर से complete guidance, revision and PDF notes मिलेंगे, लाइव डाउट क्लियरिंग मिलेंगी, लैंग्वेज हिंदी है और साप्ताहिक क्विज फॉर प्रैक्टिस, यानी प्रैक्टिस के लिए आपको मिलेगा साप्ताहिक क्विज। ठीक है, आ, ये जरूर ध्यान रखना है भी एक मार्च से आरपीएससी कैटेगरी सब्सक्रिप्शन पर कोड डिस्काउंट टेन परसेंट से बदलकर पाँच परसेंट होने जा रहा है। तो अभी टेन परसेंट डिस्काउंट है ना, आपको केवल अट्ठाईस फरवरी तक ही मिलेगा। तो इसलिए जल्दी से कोड का इस्तेमाल करें, गेट आरपीएससी टेन का प्रयोग करें, जल्दी करें। तो आज का हमारा टॉपिक है मौर्य वंश। मौर्य वंश आपको पता है RAS, RPSC exam, SI, ठीक है, रीट सबके लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इस वंश में हमने अभी चुने हैं कुछ शानदार प्रश्न और वो आपके लिए हैं। तो ये आपको साथ में तो क्वेश्चन के सॉल्यूशन कराऊंगा और साथ में ये जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में डिटेल भी बताऊंगा, मतलब साथ में टॉपिक भी आपका क्लियर होता जाएगा। ठीक है, तो मौर्य वंश टॉपिक भी साथ में क्लियर होता जाएगा, क्योंकि आपको मैं बताऊंगा साथ साथ क्वेश्चन की पूरी डिटेल बताऊंगा। ठीक है, तो अभी अपन स्टार्ट कर लेते हैं। Let's start now. पहला क्वेश्चन आ रहा है इसमें, वह प्रांत, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, वह प्रांत जिसमें पाटलिपुत्र प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है, कौन सा है? प्रांत नहीं है इसमें, ग्रंथ है। क्या है? ग्रंथ। वास्तव में क्या है ये? ग्रंथ। यानी वह ग्रंथ कौन सा है जिसमें पाटलिपुत्र का प्रशासन मिलता है? अर्थशास्त्र, इंडिका, राजतरंगिणी, अगला क्वेश्चन कौन सा है? राजतरंगिणी और पुराण। किसमें मिलता है? किसमें मिलता है बताइए, सोचिए। तो सबसे पहला ऑप्शन है अर्थशास्त्र वाला। तो अर्थशास्त्र को किसने लिखा था? कौटिल्य ने लिखा था।
ठीक है, तो अर्थशास्त्र में हालांकि राजनीति का वर्णन तो किया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि भी पाटलिपुत्र के प्रशासन का वैसे वर्णन किया गया है उसमें तो पूरे प्रशासन का, लेकिन पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन आपको मिलेगा किसमें? इंडिका में मिलेगा। कौन सी पुस्तक में मिलेगा? इंडिका में मिलेगा। और ये जो इंडिका पुस्तक है इसके जो रचनाकार कौन थे? मेगस्थनीज। मेगस्थनीज इसके रचनाकार थे। और ये जो पुस्तक है ये कौन सी भाषा में लिखी गई थी? ग्रीक भाषा में लिखी, ठीक है ना, ग्रीक भाषा में लिखी गई थी मेगस्थनीज के द्वारा। कौन सी पुस्तक थी ये? इंडिका पुस्तक थी। तो इसलिए पहला जो क्वेश्चन है उसका जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा? बी, इंडिका। ठीक है ना, तो इंडिका पहली पुस्तक थी जो लिखी गई थी किसके द्वारा? मेगस्थनीज के द्वारा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन का आंसर कौन सा आ जाएगा? बी आंसर आ जाएगा, इंडिका, जिसमें बताया गया है कि पाटलिपुत्र का प्रशासन है वो किस प्रकार से चलता था। इसका मतलब इसमें वर्णन किया गया है किसका? पाटलिपुत्र प्रशासन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि अशोक को स्मरण किए जाने का क्या कारण है, यानी अशोक को हम कैसे क्यों याद करते हैं? तो अशोक को अपन याद करते हैं इसलिए कि किस लिए करते हैं, मतलब इसमें ऑप्शन दिए हैं। पहला है कलिंग विजय के लिए, दूसरा है बौद्ध महासम्मेलन के लिए, तीसरा है बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए, और चौथा है इसमें जनहित कार्यों के लिए। ठीक है, तो किस लिए अपन याद करते हैं किसको? अशोक को। ये अपने को बताना है। तो याद रखना है कि इसमें वैसे चारों ही ऑप्शन सही है, मतलब जैसे दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में अशोक ने प्राप्त की थी कौन सी विजय? कलिंग विजय। कलिंग विजय प्राप्त की थी अशोक ने कब? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। ठीक है, और उसके बाद में बौद्ध महासम्मेलन भी इन्होंने बुलाया था, और ये कब बुलाया था? तीन सौ सॉरी दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व। ठीक है ना, बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था। बौद्ध धर्म का प्रचार भी किया था, आपको पता है अशोक ने, ठीक है ना, श्रीलंका वगैरह में। जनहित के कार्य भी कराए थे, यानी इसने सड़कें बनाई थी, धर्मशालाएं बनाई, बहुत से काम करवाए। तो अशोक को मुख्यतः इसलिए याद करते हैं क्योंकि इसने जनहित के कार्य करवाए थे। तो लोगों के काम आने वाले मुख्य कार्य कौन से थे? जनहित के कार्य। तो इसलिए जो दूसरा क्वेश्चन है उसका जो आंसर आएगा वो आपके कौन सा आएगा? डी आएगा। कौन सा आएगा? डी। ठीक है ना, यानी इन्होंने जनहित के कार्य करवाए थे। ठीक है ना, तो इसी से अपने को डिटेल मिलती है कि जो अशोक है ना वो एक महान शासक था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है धर्म महामात्र का क्या कार्य था?
पहला है बौद्ध धर्म का प्रचार करना, दूसरा है मठाधीश कर्तव्य, तीसरा था धर्म परिभाषित करना और चौथा है नैतिक सिद्धांतों का प्रचार करना। ठीक है, तो इसका जो अर्थ ये होगा कि डी यानी एक अधिकारी नियुक्त किया था जिसका नाम क्या था? धर्म महामात्र। ये जो अधिकारी था धर्म महामात्र, इसका कार्य ये था कि ये नैतिक सिद्धांतों का प्रसार करता था। ठीक है, इसके द्वारा नैतिक सिद्धांतों का प्रसार किया जाता था। ये धर्म महामात्र का क्या था? कार्य था। ठीक है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा आएगा? डी आएगा, नैतिक सिद्धांतों का प्रचार करना। ठीक है, तो आपको पता ही है कि अशोक का जो पांचवां शिलालेख है, अशोक का पांचवां शिलालेख, इसमें लिखा गया है कि अशोक है ना प्रत्येक पांचवें वर्ष में एक अधिकारी की नियुक्ति करता था और ये जो अधिकारी है इसे ही क्या कहा जाता था? धम्म महामात्र। ये अधिकारी होता था जिसकी नियुक्ति अशोक के द्वारा की जाती थी पांचवें वर्ष में। तो इस क्वेश्चन में तो यही पूछा भी धम्म महामात्र का कार्य क्या था, धर्म महामात्र या धम्म महामात्र। तो इसका जो कार्य होता था वो नैतिक सिद्धांतों का प्रचार करना होता था, यानी इस अधिकारी के द्वारा नैतिक सिद्धांतों का प्रचार किया जाता था। अगला क्वेश्चन ये है कि तृतीय बौद्ध सम्मेलन संपन्न हुआ था। तो <clears throat> पहला जो है इसमें राजगृह है, दूसरा दिया है वैशाली, तीसरा दिया है कुंडलवन, चौथा दिया है पाटलिपुत्र। तो आपको पता है पीछे बौद्ध क्वेश्चनों में मैंने बताया था बौद्ध धर्म वाले में कि तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में और ये आयोजित हुई थी पाटलिपुत्र में। और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? मोगलीपुत्तिस। मोगलीपुत्तिस है ना, ये इसके क्या थे? अध्यक्ष थे। ठीक है ना। तो ये पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी कब? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में। ये जो तृतीय बौद्ध सम्मेलन है इसका जो वर्णन है, तृतीय बौद्ध सम्मेलन का वर्णन है वो अपने को एक पुस्तक में मिलता है जिसका नाम था सामंत पास्तिका।
इस पुस्तक में इसका वर्णन मिलता है। ये जो बौद्ध संगीति थी इसमें दरअसल क्या था कि साठ हजार बौद्ध भिक्षु ऐसे थे जिन्हें बौद्ध धर्म का सही पालन न करने के कारण बौद्ध धर्म से निष्कासित कर दिया गया। तो बौद्ध धर्म से निष्कासित किया गया था कितने बौद्ध भिक्षुओं को? साठ हजार बौद्ध भिक्षुओं को। ठीक है, तो एक प्रकार से कह सकते हैं कि इसमें जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा? आपके डी आएगा। ठीक है ना। तो तृतीय जो बौद्ध सम्मेलन है उसका जो आयोजन है ये कहाँ पे हुआ था? पाटलिपुत्र में, डी में, डी ऑप्शन। पांचवा क्वेश्चन है कि भारतीय लोगों के जिस गुण की मैगस्थनीज ने प्रशंसा की है वो कौन सी है? तो पहला है ऑप्शन सार्वजनिक शिक्षा पर, दूसरा है मनोरंजन प्रिय पर, तीसरा है उच्च नैतिक स्तर पर और चौथा है खेल प्रेम पर। ठीक है ना। तो याद रखना है कि जो भारतीय लोग जो थे ना उनकी जो प्रशंसा है वो मैगस्थनीज ने की थी। सार्वजनिक शिक्षा के बारे में नहीं लिखा था, लिखा जरूर था मतलब थोड़ा शिक्षा के बारे में, ये भी लिखा था मनोरंजन प्रिय थे, ये भी लिखा था कि खेल प्रेमी थे, लेकिन प्रशंसा की थी उच्च नैतिक स्तर की। ठीक है ना। यानी मैगस्थनीज जिन्होंने इंडिका पुस्तक लिखी थी, जो आया था चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, ये दूत था किसका? सेल्यूकस निकोटर का। सेल्यूकस निकोटर का ये दूत था। और जब ये भारत में आया तो उसने भारत में देखा कि इन लोगों का जो नैतिक स्तर है ना वो काफी उच्च था। मैगस्थनीज कहता है कि जो लोग थे उनका दूसरे लोगों का बड़े गर्मजोशी से आदर करते थे, मतलब ये लिखता है कि बहुत ही आदरपूर्वक व्यवहार था भारतीयों का। ठीक है ना। और ये बताया गया कि एक प्रकार से इसी व्यवहार के कारण जो भारतीय है ना वो एक प्रकार से कह सकते हैं कि काफी प्रशंसनीय थे। तो इसीलिए इसी व्यवहार की प्रशंसा की गई थी किसके द्वारा? मैगस्थनीज के द्वारा। तो इसलिए जो पांचवा क्वेश्चन है उसका आंसर का क्या आएगा? सी आएगा, उच्च नैतिक स्तर। छठा क्वेश्चन है बिंदुसार पुत्र था अशोक का, ये तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। चंद्रगुप्त मौर्य का, अजातशत्रु, सिद्धार्थ, ये तो मौर्य वंश के शासक थे ही नहीं, जबकि अशोक तो खुद किसका पुत्र था? बिंदुसार का। तो इसलिए ऑप्शन में कौन सा आएगा? बी आएगा, चंद्रगुप्त मौर्य का। यानी चंद्रगुप्त मौर्य ने जब दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में त्याग किया था अपने शरीर का, कौन सी विधि के द्वारा? संलेखना विधि के द्वारा। उसी समय जो शासक बने थे वो कौन थे? बिंदुसार थे। बिंदुसार का शासन माना जाता है दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व। यह शासन था किसका? बिंदुसार का। और एक प्रकार से कह सकते हैं कि बिंदुसार भी प्रतापी शासक था और ये चंद्रगुप्त मौर्य के बाद में शासक बना था, जिसका शासनकाल कितना था? दो सौ अठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व। तो इसलिए छठे क्वेश्चन का आंसर कौन सा आएगा? बी आएगा, चंद्रगुप्त मौर्य का। ग्रीक शासक सेलुक्स को किसने पराजित किया? ऑप्शन क्या दे रखे हैं? बिंबिसार, धनानंद, चंद्रगुप्त मौर्य और नीचे दे रखा है कुमारगुप्त। किसने पराजित किया था? तो मैं बता देता हूं कि जैसे सिकंदर का एक सेनापति था जिसका नाम था सेल्यूकस निकोटर, ये सिकंदर के सेनापति का नाम था, ठीक है। और जो सेल्यूकस निकोटर है, सेल्यूकस निकोटर, उसके बारे में याद रखना है कि इसने इसके साथ चंद्रगुप्त मौर्य का संघर्ष हुआ था। कब हुआ था? दो सौ सॉरी तीन सौ पांच ईसा पूर्व में, ठीक है। ये जो संघर्ष हुआ था, इस संघर्ष में चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकोटर को बुरी तरह से पराजित किया था, ठीक है। बाद में कहते हैं कि दोनों के मध्य संधि हुई थी और ये जो संधि हुई थी ना, इसमें जो चार प्रदेश थे, यानी चार प्रदेश जो किसके पास थे? सेल्यूकस निकोटर के पास, क्योंकि सिकंदर की मृत्यु के बाद में ये जो क्षेत्र है ना वो सेल्यूकस को ही मिल गए थे, ठीक है ना। तो उसके पास चार प्रदेश थे और ये जो प्रदेश है ये किसको दिए गए? चंद्रगुप्त मौर्य को। इसमें एक तो प्रदेश था बलूचिस्तान, पाकिस्तान में पड़ता है ना, एक था काबुल जो अफगानिस्तान में है, एक था कंधार, ये भी कहाँ पे है? अफगानिस्तान में, और एक था हेरात, ये भी कहाँ है? अफगानिस्तान में। तो ये जो चार क्षेत्र है ना, ये किसको दिए गए थे? चंद्रगुप्त मौर्य को। बदले में कहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने पांच सौ हाथी भी दिए थे। किसको?
सेल्यूकस को दिए थे, ठीक है ना। ये जो उसके बाद में ये जो संधि है इसका जो वर्णन है वो किया था एक इतिहासकार जिसका नाम था एपिनियास। क्या नाम था उसका? एपिनियास था, ठीक है। तो एपिनियास ने इसका वर्णन किया। और ये जो संधि है ना, इस संधि में ये भी हुआ था कि जो सेल्यूक्स है, कौन? जो सेल्यूक्स है उसकी पुत्री जिसका नाम क्या था? हेलेना, उसका विवाह भी किससे हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य के साथ हुआ था। हेलेना का विवाह किससे हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य से हुआ था। दरअसल ये पहला अंतर्राष्ट्रीय विवाह है माना जाता है, ठीक है ना। कहते हैं कि इससे पहले भारतीय इतिहास में किसी इंटरनेशनल विवाह का वर्णन नहीं मिलता, इतिहास से संबंधित बता रहे हैं। तो ये एक प्रकार से कहा जाए तो पहला अंतर्राष्ट्रीय विवाह था जो हुआ था चंद्रगुप्त मौर्य और हेलेना के बीच में, ठीक है। ये जो वैवाहिक संबंध है इसका जो वर्णन है वो स्ट्रेबो ने किया था। किसने किया था? स्ट्रेबो नामक एक ग्रीक इतिहासकार ने किया। इस पूरी संधि का वर्णन अपने को मिलता है किसमें? मुद्रा राक्षस में। किसमें मिलता है? मुद्रा राक्षस में। और ये जो मुद्रा राक्षस है ये किसने लिखी थी? विशाख दत्त ने, ठीक है। तो ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि क्वेश्चन क्या था, ग्रीक शासक सेल्यूकस को किसने पराजित किया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो आपको इतना याद रखना है कि 305 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकोटर को पराजित किया था, ठीक है। बाद में दोनों के मध्य संधि हुई और संधि के बाद चंद्रगुप्त मौर्य को चार प्रदेश दिए थे सेल्यूकस ने। कौन कौन से थे? बलूचिस्तान, काबुल, कंधार और हेरात। बदले में जो चंद्रगुप्त मौर्य है उसने सेल्यूकस को 500 हाथी भी दिए थे। ये जो संधि है इसका जो वर्णन है, यानी ये जो संधि मैंने आपको बताई इसका जो वर्णन है वो किसने किया था? एपिनियास ने किया था। किसने किया था? एपिनियास ने। चंद्रगुप्त मौर्य के साथ सेल्यूकस की पुत्री का विवाह हुआ जिसका नाम क्या था? हेलेना। दरअसल ये इतिहास में पहला अंतर्राष्ट्रीय विवाह भी माना जाता है, ठीक है। इस वैवाहिक संबंधों का वर्णन किया गया था स्ट्रेबो के द्वारा। किसने किया? स्ट्रेबो ने। वैसे इस पूरी संधि का वर्णन मुद्रा राक्षस में है जो किसने लिखी? विशाख दत्त ने। तो ये टॉपिक क्लियर हो रहा है ना साथ साथ में आपके, ठीक है। तो मैंने आपको पूरा संघर्ष बता दिया जो सेल्यूकस और किसके मध्य हुआ था, चंद्रगुप्त मौर्य के मध्य, ठीक है। तो सातवें क्वेश्चन का आंसर कौन सा होगा? सी होगा, चंद्रगुप्त मौर्य। चलते हैं आठवें क्वेश्चन में।
अब ये <laughs> इसी सवाल में से आ गया, सेल्यूकस निकोटर जिससे चंद्रगुप्त ने अफगानिस्तान हासिल किया था, हासिल तो किया था ना चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है, तो वह किस स्थान का शासक था? तो वो था सीरिया और बेबीलोन। क्योंकि मैंने बताया ना सिकंदर का ही सेनापति था, सिकंदर यहीं का तो शासक था ना, तो यहीं का शासक कौन हो गया? सेल्यूकस निकोटर। ठीक है, दरअसल सिकंदर ने वो क्षेत्र जीत रखे थे यहाँ पर, और इसीलिए जो सेल्यूकस निकोटर है वो इन्हीं क्षेत्रों में था, और इन्हीं क्षेत्रों को दिया गया था संधि के बाद किसको? चंद्रगुप्त मौर्य को। अर्थशास्त्र में सीता की व्याख्या इस प्रकार है, ये सीता है वो ज्योति जाने वाली भूमि होती थी, तो सी ऑप्शन आएगा। कौन सा आएगा? सी। अशोक के पश्चात देवनाम प्रिय की उपाधि का प्रयोग किसने किया? यानी अशोक के पास कौन सी उपाधि थी? देवनाम प्रिय की। ठीक है, वैसे ये जो उपाधि है, वैसे मैं बता देता हूँ, कुणाल दे रखा है, तीस है, ये तीस नहीं है, तीस संप्रति दशरथ। तो अशोक के पश्चात किसने की? वैसे कहते हैं जो श्रीलंका का शासक था ना तिस, उसके पास भी कौन सी उपाधि थी? देवनाम प्रिय की उपाधि थी। लेकिन अशोक के बाद में किसने किया था? तो अशोक के पुत्र ने इसे धारण की थी, जिसका नाम क्या था? दशरथ। यानी अशोक के पुत्र दशरथ के पास कौन सी उपाधि थी? देवनाम प्रिय की उपाधि थी। तो इसलिए इसका जो ऑप्शन आएगा वो कौन सा आएगा? डी, दशरथ। ठीक है, ग्यारहवां, पुस्तक के उल्लिखित अर्थशास्त्र के लेखक के नामों में कौटिल्य के नाम का अतिरिक्त अन्य नाम यह भी है। कौन सा नाम है कौटिल्य का? पतंजलि, वराहमिहिर, चाणक्य, विष्णुगुप्त। तो याद रखना ये नाम कौन सा है? विष्णुगुप्त है। वैसे चाणक्य भी नाम था, लेकिन कौटिल्य के नाम के अतिरिक्त है ना वो विष्णुगुप्त है। मेन नाम कौन सा है? विष्णुगुप्त। पुस्तक में उल्लेखित है, मतलब पुस्तक की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। पुस्तक में उल्लेखित कौन सा है? एक तो विष्णुगुप्त है, एक कौटिल्य है। तो आपको पता ही है कि चाणक्य के द्वारा या कौटिल्य के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी अर्थशास्त्र। यह दरअसल क्या है कि बीसवीं शताब्दी में, मतलब पूर्वार्ध में, पहले 1908-9 के लगभग यह पुस्तक मिली थी किसी ब्राह्मण को। बाद में मैसूर के पुस्तकालय अध्यक्ष, मैसूर के कौन थे? पुस्तकालय अध्यक्ष थे, जिनका नाम था सामजी शास्त्री। क्या नाम था? सामजी शास्त्री था। उसने ये जो पुस्तक है उसका फिर से प्रकाशन करवाया, ठीक है ना, पुनर्प्रकाशन कराया था। पांडुलिपि इसकी दक्षिण में किसी ब्राह्मण को मिली थी, ठीक है। ये जो अर्थशास्त्र है ये अपन बात करें तो ये है कौन सी भाषा में? संस्कृत भाषा में, और इसके कुल पंद्रह भाग हैं। अर्थशास्त्र कितने भाग हैं? पंद्रह भाग हैं, और इन्हें कहा जाता है अधिकरण। ये जो पंद्रह भाग है इन्हें क्या कहा जाता है? अधिकरण कहते हैं, अधिकरण कहते हैं, ठीक है ना। तो संस्कृत भाषा में ये पुस्तक, इसके कुल पंद्रह भाग हैं जिन्हें क्या कहा जाता है? अधिकरण कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करें तो ये जो पुस्तक है ये वैसे राजनीति पर आधारित है, यानी नीति है, राजनीति है इसमें, मतलब किस प्रकार से शासन शासक के द्वारा चलाया जाए। कहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने इसी के अनुसार फिर शासन चलाया था, ठीक है, इसी पुस्तक में जो उल्लिखित है ना उसी के अनुसार। इसलिए अपन मौर्य प्रशासन पढ़ते हैं ना तो वो इसी के अकॉर्डिंग पढ़ लेते हैं। किसके अनुसार पढ़ते हैं? इसी पुस्तक में, क्योंकि हालांकि कहते हैं लिखी तो पहले गई थी, मतलब उसके अनुसार शासन चलाया गया था, तो इसका मतलब स्पष्ट है कि उस समय ऐसा ही शासन था, ठीक है। तो आपको इतना ही याद रखना है कि कौटिल्य के द्वारा अर्थशास्त्र पुस्तक की रचना की गई। इस पुस्तक की पांडुलिपि मैसूर में मिली थी, जिसके बाद में मैसूर के पुस्तकालय अध्यक्ष सामजी शास्त्री ने इसे फिर से प्रकाशित कराया था। कौन सी भाषा में यह पुस्तक? संस्कृत भाषा में है, और इसके कुल पंद्रह भाग हैं, और इन भागों को क्या कहा जाता है? अधिकरण कहते हैं। यानी इन पंद्रह भागों को क्या कहा जाता है? अधिकरण। अगला क्वेश्चन है, मौर्य की जल संसाधन व्यवस्था की जानकारी का स्रोत है। अगला क्वेश्चन क्या है? मौर्य की जल संसाधन व्यवस्था का स्रोत है। तो पहला तो है अशोक का रुमनदेई स्तंभ लेख, दूसरा है खारवेल का हाथी गुम्पा लेख, तीसरा है रुद्रदामन का गिरनार लेख, और चौथा है स्कंदगुप्त का गिरनार लेख। ठीक है, तो आपको पता ही है कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय, चंद्रगुप्त मौर्य के समय सौराष्ट्र में एक झील का निर्माण करवाया गया था। वो झील थी, उसका नाम क्या था? सुदर्शन झील। कौन सी झील थी? सुदर्शन झील थी। और इसका जो निर्माण है।
वो करवाया था पुष्यगुप्त ने। किसने करवाया था? पुष्यगुप्त ने करवाया। बाद में इसका जो पुनर्निर्माण है ये अशोक के समय हुआ। फिर इसका पुनर्निर्माण रुद्रदामन के समय, सॉरी स्कंदगुप्त के समय हुआ, रुद्रदामन के समय हुआ, तो इनके समय हुआ था। तो इसका जो उल्लेख है ना, ये जूनागढ़ लेख में किया गया है। किस लेख में? जूनागढ़ लेख में। जूनागढ़ लेख है ये कहाँ पे पड़ता है? गुजरात, यानी गिरनार गुजरात में पड़ता है, तो इसे गिरनार लेख भी कहते हैं, एक ही बात है। तो इसलिए अब जल संसाधन ही तो होती है ना झील में, ठीक है, झील में क्या होता है? जल संसाधन होता है। तो इसीलिए जो इसकी जानकारी है वो अपने को मिलती है रुद्रदामन के गिरनार अभिलेख से, ठीक है ना। रुद्रदामन का जो गिरनार अभिलेख है ना, इसमें जानकारी मिलती है मौर्य की जल संसाधन व्यवस्था की, ठीक है। इसके बाद में है अशोक का समकालीन मिस्र का राजा था। अशोक का समकालीन मिस्र का राजा कौन था? तो इसमें आंसर दे रखे हैं कौन कौन से? अलेक्जेंडर, एंटियोक्स द्वितीय, मग्गस, टालमी सेकंड फिलाडेल्फस, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो याद रखना है कि जो अशोक का जो समकालीन मिस्र का शासक है वो था टालमी सेकंड फिलाडेल्फस, ठीक है ना। कौन था? टालमी सेकंड फिलाडेल्फस, ठीक है ना, ये शासक था अशोक का समकालीन, ठीक है। तो जो तेरहवां क्वेश्चन है उसका आंसर कौन सा आएगा? डी आएगा, टालमी सेकंड फिलाडेल्फस, ठीक है, ये तेरहवें क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है ना। दरअसल यही अशोक के समय कहाँ का शासक था? मिस्र का शासक था। कहाँ का शासक था ये? मिस्र का शासक था। किसके समय? अशोक के समय, ठीक है, ठीक है, अशोक के समय ये शासक था। तो तेरहवें क्वेश्चन का जो आंसर है वो कौन सा आएगा? डी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक की नीतियों व इसके व्यक्तित्व की जानकारी का स्रोत है। पहला है समकालीन बौद्ध साहित्य, दूसरा है संस्कृत साहित्य, तीसरा है उत्खनन और चौथा है शिलालेख और स्तंभलेख, ठीक है। तो आपको पता है कि जो अशोक है उसके जो लेख हैं शिलालेख और स्तंभलेख, ये काफी प्रसिद्ध माने जाते हैं, ठीक है। तो अशोक ने ये कुल शिलालेख हैं चौदह, कितने हैं? चौदह। और ये शिलालेख पाए गए हैं कितने स्थानों पर? आठ स्थानों पर मिले। इन्हें अशोक के कुल चौदह शिलालेख हैं और ये कितने स्थानों पर पाए गए हैं? आठ स्थानों पर पाए गए हैं, ठीक है ना। तो ये जो शिलालेख आठ स्थानों पर मिले हैं ये कौन कौन से स्थान हैं?
एक तो है मानसेहरा, दूसरा है कालसी, तीसरा है गिरनार, चौथा है एरीगुडी, पांचवा है सोपारा, छठा है धौली, सातवां है जोगढ़ और आठवां है शाहबाजगढ़ी। तो ये आठ स्थानों पर पाए गए। कितने स्थानों पर हैं? आठ स्थानों पर। तो शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा तो दोनों पाकिस्तान में है। जो कालसी है ये पड़ता है उत्तराखंड में, गिरनार है ये कहाँ पे है? गुजरात में, एरीगुडी पड़ता है आंध्र प्रदेश में, सोपारा कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में, धौली और जौगढ़ कहाँ पड़ते हैं? उड़ीसा में पड़ते हैं। ठीक है ना। तो ये हैं आठ स्थानों पर चौदह शिलालेख। यानी मतलब यही है कि ये जो आठ स्थान है ना, आठ स्थान, इनमें पाए गए हैं कितने शिलालेख? चौदह। यानी प्रत्येक स्थान पर ही इनकी संख्या कितनी है? चौदह है। प्रत्येक स्थान पर कितनी है? चौदह। हालांकि याद रखना है कि जो धौली और जौगढ़ है ना, वहां पर ये पाए गए हैं कितने? तेरह तेरह। बाकी से कितने मिले हैं? चौदह मिले हैं। धौली और जौगढ़ में कितने मिले हैं? तेरह मिले हैं। वैसे ये जो शिलालेख हैं, शिलालेख जो मिले हैं, इनकी जो सबकी जो भाषा है ना, भाषा वो है प्राकृत। सबकी भाषा कौन सी है? प्राकृत है। जबकि जो लिपि है इनकी वो है ब्राह्मी और खरोष्टी। यानी जो वरद शिलालेख है ना, इसमें दो ही लिपियां हैं, कौन सी? ब्राह्मी और खरोष्टी। तो याद रखना है मानसेहरा में, मानसेहरा और जो शाहबाजगढ़ी है वहां पे लिपि है खरोष्टी। एरीगुडी ऐसा स्थान है जहां पे दोनों हैं, तो ब्राह्मी भी है और कौन सी है इसमें? खरोष्टी भी है। यानी एरीगुडी में दोनों ही है, ब्राह्मी भी है और कौन सी है? खरोष्टी भी है, दोनों लिपियां हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये लिपियां यहाँ पर लिखी गई है। तो ये जो लिपियां हैं अन्य में सभी में ब्राह्मी है। तो पूछा जाए भी शिलालेखों में सर्वाधिक कौन सी है? ब्राह्मी है। तो इसी तरह इनके जो अशोक है इसके कितने स्तंभ लेख हैं? सात स्तंभ लेख पाए गए। ठीक है, तो इसीलिए आपसे पूछा जाए भी इसकी नीतियों और व्यक्तित्व की जानकारी का स्रोत क्या है? शिलालेख और स्तंभ लेख है। तो याद रख लेना कि जो अशोक है उसके कुल शिलालेखों की संख्या चौदह है। ये जो चौदह शिलालेख हैं ये आठ स्थानों पर पाए गए हैं, मानसेहरा, कालसी, गिरनार, एरीगुडी, सोपारा, धोली, जौगढ़, शाहबाजगढ़ी, यानी आठ स्थानों पर चौदह चौदह शिलालेख मिले हैं। प्रत्येक स्थान पर ही चौदह मिले हैं। हालांकि धोली और जौगढ़ में इनकी संख्या कितनी है? तेरह है। वैसे याद रखना है कि मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी में खरोष्टी लिपि है। एरीगुडी ऐसा स्थल था जहां पे ब्राह्मी और खरोष्टी दोनों थी, बाकी सभी में लिपि है वो ब्राह्मी है। इन सब की जो भाषा है वो कौन सी है? प्राकृत है। अशोक के जो स्तंभलेख हैं वो भी, उनकी संख्या भी सात है और ये जो स्तंभलेख हैं ये छह जगह पर पाए गए हैं। तो ये शिलालेख और स्तंभलेख है, इसी में अपने को जानकारी मिलती है भी अशोक कैसा था, तो सारी जानकारी इसमें। इसलिए चौदहवां जो क्वेश्चन है उसका जो आंसर है वो डी आएगा। कौन सा आएगा? डी आएगा। पंद्रहवां, ये तो पहले ही क्वेश्चन आ रहा था बार बार, मैगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? कौन सी लिखी थी? इंडिका लिखी थी। मैगस्थनीज के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? इंडिका पुस्तक लिखी गई। ठीक है। कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, इसके बारे में मैंने बता दिया था। पहला क्वेश्चन कौन, पहला ऑप्शन क्या है इसका? चंद्रगुप्त मौर्य का संबंध में एक नाटक नहीं है, आत्मकथा भी नहीं है, इतिहास भी नहीं है इसमें मौर्य काल का। इसमें क्या है? शासन के सिद्धांतों की एक पुस्तक है। मैंने पहले ही बताया था कि ये किस पर आधारित है? राजनीति पर आधारित है। किस पर आधारित है ये? राजनीति पर आधारित है और इसके सिद्धांतों की एक पुस्तक मानी जाती है। तो सोलहवां जो क्वेश्चन है उसका जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा? सी आएगा। मैगस्थनीज ने भारतीय समाज को कितने वर्गों में विभाजित किया? याद रखना है, मैगस्थनीज ने जो मैंने बताया था ना इंडिका पुस्तक लिखी थी, तो कौन कौन से ऑप्शन है इसमें? चार भागों में, पांच भागों में, छह भागों में, सात भागों में। लेकिन इसने सात भागों में विभाजित किया। इसने अलग अलग बांटे थे, जैसे श्रमिक थे, सैनिक थे, व्यापारी थे, पुरोहित थे, ठीक है ना। तो इस तरह से इसने सात वर्गों में विभाजित किया था भारतीय समाज को। किसने? मैगस्थनीज ने। हालांकि कौटिल्य ने जरूर लिखा था कि उस समय वर्ण व्यवस्था ही थी और चार ही वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। लेकिन मैगस्थनीज कहता है कि उस समय जो भारतीय समाज है ये कितने भागों में बंटा हुआ था? सात भागों में बंटा हुआ था। अपने पिता बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने किस क्षेत्र में विद्रोह का दमन किया? ये अठारहवां क्वेश्चन है। अठारहवें क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि अपने पिता बिंदुसार के शासनकाल में अशोक ने किस क्षेत्र में विद्रोह का दमन किया? पहला ऑप्शन क्या है? ए तक्षशिला, बी है मध्य प्रदेश, सी है दक्षिणापथ और डी है प्राच्य। मतलब कहां पे दमन किया गया था? तो याद रखना है इसका जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा?
ए आएगा, ठीक है ना। यानी कहाँ पे दमन किया गया था? तक्षशिला में दमन किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? अशोक के द्वारा। दरअसल जो तक्षशिला है ना, वहां पे वैसे दो विद्रोह हुए थे। प्रथम विद्रोह का दमन अशोक ने ही किया था। किसने किया था? अशोक ने। प्रथम विद्रोह का दमन किसने किया था? अशोक ने किया। ठीक है, ये जो विद्रोह था, प्रथम विद्रोह था, तो ये दरअसल क्या था कि प्रथम विद्रोह में तक्षशिला में जब ये सेना लेकर गया तो वहां पर स्थिति काफी खराब थी, क्योंकि इसका भाई सुसी मैना इसे मरवाना चाहता था और इसलिए सेना को वहीं पर रोक लिया। मतलब थोड़े से सैनिक भेजे गए थे। कहा जाता है कि जो अशोक है उसने तक्षशिला में जब देखा कि सैनिक थोड़े हैं तो निश्चित रूप से उसे मौत ही नजर आ रही थी एक प्रकार से। लेकिन जो अशोक है उसने उसी समय कहा, अशोक के द्वारा कहा गया कि यदि धरती माँ मुझे चाहती है, मुझे अपना पुत्र मानती है, तो मुझे हथियार दे दे। कहते हैं कि हथियार फट गए, हथियार निकल आए थे धरती के फटने के कारण। हालांकि ऐसा भी माना जाता है कि उन्होंने छिपा करके रखे थे, कुछ भी हो, लेकिन वो हथियार मिल गए, जिसके कारण इसने विद्रोह का अंत कर दिया था। तो इसलिए अठारहवें क्वेश्चन का आंसर कौन सा आएगा? ए आएगा, तक्षशिला। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सारनाथ के धमेख स्तूप का निर्माण किसने करवाया? तो पहला ऑप्शन क्या है? अशोक, कनिष्क, मिंडार, हर्ष। आपको वैसे तो पता ही है कि जो स्तूप है वो क्या होते हैं, जो अवशेष थे ना बुद्ध के या वस्तुएं थी, उनके ऊपर जो निर्माण करवाए गए थे वो क्या थे? स्तूप थे। उन्हें क्या कहा गया था? स्तूप कहा गया। ठीक है, तो अब इतना तो फिक्स है चारों बौद्ध धर्म से संबंधित है, अशोक, कनिष्क, मिंडार और हर्ष। लेकिन इसका जो निर्माण है वो किसने करवाया था? अशोक ने। अपना मौर्य वंश भी चल रहा है, तो अशोक ने कहते हैं कि बहुत से स्तूपों का निर्माण करवाया था इसने, ठीक है ना। लेकिन इसमें प्रसिद्ध है ना वो सारनाथ और सांची के स्तूप है। किसके स्तूप है? सारनाथ और सांची के स्तूप, जिनका निर्माण किसने करवाया था? अशोक ने। तो जो उन्नीसवां क्वेश्चन है उसका आंसर क्या आएगा? ए आएगा, अशोक। बीसवां क्वेश्चन है कि मौर्य काल का मानक सिक्का कौन सा था? पहला निष्क, दूसरा मास्क, तीसरा है कशनल और चौथा है पण। ठीक है ना, तो याद रखना है कि मौर्य काल में जो सिक्के चलते थे उनमें सबसे मान्य कौन सा था? पण था। इसलिए बीसवें क्वेश्चन का आंसर कौन सा आएगा? डी, यानी पण नामक जो सिक्का है वो मौर्य काल का सबसे मानक सिक्का माना जाता है। बीसवें क्वेश्चन का आंसर कौन सा आएगा? डी आएगा, पण।
आगे क्वेश्चन है, अशोक का प्रसिद्ध स्तंभ जो प्रारंभ में कौशाम्बी में था, प्रयोग में किस शासक के द्वारा लाया गया? इसमें का पहला ऑप्शन है कनिष्क, दूसरा है समुद्रगुप्त, तीसरा है फिरोज तुगलक और चौथा है अकबर। यानी इक्कीसवां क्वेश्चन क्या है कि अशोक का प्रसिद्ध स्तंभ जो प्रारंभ में कौशाम्बी में था, प्रयोग किस शासक के द्वारा लाया गया था? याद रखना है कि कनिष्क तो नहीं लाया था, समुद्रगुप्त भी नहीं लाया, फिरोज तुगलक लाया जरूर था लेकिन वो दूसरे थे। तो फिरोज तुगलक एक तो लाया था टोपरा से दिल्ली और एक लाया था मेरठ से दिल्ली, ये दो ही लाया था। लेकिन जो अकबर है ना वो लाया था कौन सा? कौशाम्बी वाला। कौशाम्बी का जो है ना बाद में रखा गया था कहाँ पे? इलाहाबाद के किले में। वर्तमान में कहाँ पे? ये इलाहाबाद के किले में। इसका मतलब प्रयाग में लाया गया था किसके द्वारा? वर्तमान में प्रयागराज नाम पड़ गया अभी इलाहाबाद का, ठीक है ना। तो प्रयाग में इसे किसके द्वारा लाया गया था? अकबर के द्वारा लाया गया। ये जो कौशाम्बी वाला लेख है ना, इस पर दरअसल वैसे अशोक की रानी का नाम मिलता है, अशोक की रानी का नाम मिलता है, जिसका नाम क्या था? कारुवकी या चारुवकी। ये अशोक की रानी थी और इसका नाम मिलता है किसके ऊपर? इस कौशाम्बी वाले लेख पर, ठीक है ना। दरअसल अशोक की वैसे तो कई रानियां थी, लेकिन ये एकमात्र लेख है अशोक का, जितने भी लेख हैं जिनमें अशोक की किसी रानी का नाम मिलता है, तो इसीलिए इसे कहते हैं रानी का लेख। क्या कहते हैं कौशाम्बी वाले को? रानी का लेख कहते हैं। तो इसका मतलब ये कौन लाया था? फिर अकबर लाया था। तो इसका आंसर क्या होगा? डी होगा। तो मैं दोबारा बता रहा हूँ कि एक प्रकार से कहा जाए तो जो कौशाम्बी में जो स्थित था ना, इसे अकबर लाया था कौशाम्बी से इलाहाबाद। वैसे दो और थे अशोक के स्तंभ, एक तो टोपरा में था जो दिल्ली लाया था फिरोज तुगलक, दूसरा मेरठ में, ये दिल्ली लाया था फिरोज तुगलक, ठीक है। जो कौशाम्बी लेख है ना, दरअसल इसके बारे में याद रखना है कि कौशाम्बी जो लेख है ये वैसे काफी प्रसिद्ध लेख है क्योंकि इस पर अशोक की रानी का नाम मिलता है, जिसका नाम क्या था? कारुवकी या चारुवकी था, ठीक है। तो ये एकमात्र लेख है जिस पर अशोक की किसी रानी का नाम मिलता है और इसीलिए इसे कहते हैं रानी का।
इसके बाद में है रुमनदेई स्तंभ किसके शासनकाल का है? अशोक, कनिष्क, समुद्रगुप्त, मिंडार। रुमनदेई में अशोक ने लिखवाया था। इसे किसने लिखवाया था? अशोक। इसी के समय का है। जो रुमनदेई है ना, दरअसल ये जो स्तंभ है रुमनदेई, इसमें याद रखना आपको कि ये वर्तमान में उत्तराखंड में है। वैसे रुमनदेई कहाँ पे है? उत्तराखंड में। इसमें ये वर्णन मिलता है कि अशोक ने लुम्बिनी में कर को कम करके एक बटा आठ कर दिया था। कितना कर दिया था? एक बटा आठ। ठीक है, तो ये एक प्रकार से उस समय की अर्थशास्त्र यानी कर के बारे में भी जानकारी देने वाला लेख है। ठीक है ना, बाकी किसी लेख में करों की जानकारी नहीं है, केवल किसमें है? रुमनदेई वाले में है। ठीक है ना, तो इसका मतलब इसका आंसर क्या आएगा? फिर अशोक आएगा। फिर रुमनदेई स्तंभ है ना, वो किस शासक के समय का है? तो किसके समय का है ये? अशोक के समय का। इसका आंसर कौन सा आ जाएगा? ए आ जाएगा, यानी अशोक। धौली में क्या है? तो मैंने बताए थे आपको पहले ही कि जो धौली है और जौगढ़ है, वहां पर अशोक ने शिलालेख लिखवाए थे। क्या लिखवाए थे? शिलालेख। तो इसीलिए कौन सा ऑप्शन आएगा इसमें? ए आएगा, शिलालेख। ठीक है, वैसे धौली में एक चीज और है मौर्य काल की, यानी मौर्य काल में बनी एक हाथी की मूर्ति भी है। किसकी मूर्ति है? हाथी की मूर्ति है। और ये जो हाथी की मूर्ति है इसका निर्माण करवाया गया था चट्टान को काट करके। ठीक है ना, यहाँ पे मौर्य काल की एक हाथी की मूर्ति भी बनी है, इसका निर्माण किसको काट कर करवाया गया था? चट्टान को काट करके। ठीक है, तो इसीलिए इसका जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा? धौली में क्या है? धौली में शिला। मूर्ति का तो नहीं दिया, वरना मूर्ति भी होती हाथी की मूर्ति। ये जो हाथी की मूर्ति है ये भी कौन से काल की थी? मौर्य काल की थी। तो तेईसवें क्वेश्चन का आंसर कौन सा आएगा? ए, शिला। मौर्य प्रशासन के संवाददाता को क्या कहा जाता था? तो दरअसल क्या है कि जो अशोक है उसके तीसरे शिलालेख में लिखा है कि इसने कर्मचारियों की नियुक्ति की थी और उन्हीं कर्मचारियों में थे एक था प्रतिवेदक, एक था युक्त, एक था रज्जुक, ऐसे थे इसके।
ठीक है ना। तो युक्त और रज्जु का ना, ये तो दरअसल क्या करते थे, कार्यों की देखभाल करते थे जनता की, निकाय नहीं था इसमें कोई। तो प्रतिवेदक था ना वो संवाददाता होता था। दरअसल वो कोई भी सूचना है ना, तो कहा था अशोक ने कि चाहे मैं, छठे लेख में कहता है वैसे कि चाहे मैं भोजन कर रहा हूँ, चाहे मैं शयन कक्ष में हूँ, चाहे मैं किसी मनोरंजन में व्यस्त हूँ, लेकिन प्रतिवेदक है ना वो जनता के कार्यों की सूचना मुझे निश्चित रूप से दें, ठीक है ना। ऐसा कौन कहता है, अशोक कहता है। तो इसलिए जो चौबीसवां जो क्वेश्चन है उसका जो आंसर आएगा वो कौन सा आएगा, ए, प्रतिवेदक, ठीक है ना। तो मौर्य प्रशासन के संवाददाता क्या कहते थे, प्रतिवेदक कहते थे। तो इसलिए चौबीसवें का ऑप्शन क्या आएगा, ए ऑप्शन आएगा, ठीक है। अग्रनोमाई किस विभाग का अधिकारी था, तो ये याद रखना है कि आपको उद्योग विभाग का। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शासक जैन संत भद्रबाहु का समकालीन था? यानी कौन सा शासक था जो जैन संत भद्रबाहु का समकालीन था? तो मैंने पहले ही बताया था आपको कि भद्रबाहु के प्रभाव में आकर अब कौन कौन से मिंडार दे रखा है, एक तो इसमें एक गौतमी पुत्र सातकर्णी दे रखा है, एक चंद्रगुप्त मौर्य है और एक है रुद्रदामन, ठीक है ना। ये चार शासक इसमें दिए गए। तो इनमें कौन सा शासक था जो किसके समय था, चंद्रगुप्त सॉरी भद्रबाहु के समय था। तो आंसर तो आ ही गया, कौन सा, चंद्रगुप्त आ गया है। कौन सा आ गया है, चंद्रगुप्त, ठीक है ना। तो चंद्रगुप्त इसका ऑप्शन आ गया, इसलिए इसमें जो आंसर आएगा क्वेश्चन का वो कौन सा आएगा, सी आएगा। कौन सा आएगा, सी, चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ही था जो भद्रबाहु के प्रभाव में आकर के क्या बन गया था, जैन। अब सत्ताईसवां क्वेश्चन कि भारत में सबसे पुराना ब्राह्मी अभिलेख कहाँ पे है? तो याद रखना है कि भारत में सबसे पुराना जो ब्राह्मी लिपि का है वो पिपरवा में है। कहाँ पे है, पिपरवा में। दरअसल ये सबसे प्राचीन लेख माना जाता है जो कौन सी लिपि में लिखा गया था, ब्राह्मी लिपि में। तो भारत में सबसे पुराना ब्राह्मी लिपि का अभिलेख कहाँ पे है, पिपरवा। सुवर्णगिरी की राजधानी किसकी थी, सुवर्णगिरी, ठीक है। तो अशोक के समय जब उसके क्षेत्रों को बांटा गया था तो उसमें एक क्षेत्र था, इसमें कलिंग दे रखा है, अवंती दे रखा है, कौशाम्बी दे रखा है, ये तो नहीं थी तीनों ही, ठीक है। तो इसलिए कौन से क्षेत्र की थी, दक्षिणापथ क्षेत्र की, यानी जो दक्षिणापथ क्षेत्र है ना उसी की राजधानी थी कौन सी, सुवर्णगिरी थी। इसलिए इसका ऑप्शन कौन सा आएगा, डी ऑप्शन आएगा, दक्षिणापथ की राजधानी सुवर्णगिरी।
सर्वोत्कृष्ट अशोककालीन स्थापत्य है, यानी अशोक के सबसे जो सर्वश्रेष्ठ स्थापत्य कला किसमें है? पहला ऑप्शन क्या दे रखा है? स्तूप, दूसरा है महल, तीसरा है स्तंभ, चौथा है गुफा। याद रखना है कि जो अशोक की सर्वश्रेष्ठ स्थापत्य कला है वो किसमें है? स्तंभ में। जो अशोक है उसने भारत में सबसे पहले, भारत में सर्वप्रथम जो स्तंभों का निर्माण है, भारत में सर्वप्रथम जो स्तंभों का निर्माण है वो अशोक ने ही करवाया था, ठीक है ना। हालांकि याद रख लेना कि जो अशोक है उसने प्रेरित हुआ था ये ईरान के शासक से, इसका नाम क्या था? दारा प्रथम। ये जरूर याद रख लेना कि जो अशोक के जो स्तंभ हैं वो सपाट हैं, जबकि ईरानी स्तंभ कैसे हैं? नालीदार हैं, ठीक है ना। तो ये इसमें फर्क है। बाकी जो अशोक है ना उसके जो स्तंभ वो काफी खूबसूरत हैं। दरअसल जो अशोक के स्तंभ है उनके ऊपर चार जानवरों की आकृतियां हैं। किस किस की है? घोड़ा, हाथी, शेर और बैल, इनकी आकृतियां अंकित की गई, ठीक है। तो ये चार जानवरों की आकृतियां अंकित है किसके ऊपर? स्तंभों पर। तो ये सर्वश्रेष्ठ स्थापत्य कला मानी जाती है किसके समय की? अशोक के समय की स्तंभ, ठीक है। तो वैसे याद रखना है कि जो अशोक के जो स्तंभ हैं उनके ऊपर अशोक के संदेश लिखे गए, और अशोक के जो सभी स्तंभ हैं उनकी जो लिपि है वो कौन सी है? ब्राह्मी लिपि है, और भाषा कौन सी है? प्राकृत। तो अशोक की सर्वश्रेष्ठ जो का स्थापत्य कला है वो कौन सी है? स्तंभ है। मैंने बताया कि जो भारत में सबसे पहले स्तंभों का निर्माण किसने करवाया था? अशोक ने करवाया था, और अशोक इसके लिए प्रेरित हुआ था ईरान के शासक दारा प्रथम से। हालांकि फर्क ये है कि जो भारतीय स्तंभ हैं वो तो कैसे हैं? सपाट हैं, जबकि ईरानी जो स्तंभ हैं वो कैसे हैं? नालीदार हैं। ये जो स्तंभ है इनके ऊपर चार जानवरों के चित्र बने हैं, आकृतियां बनी है, घोड़ा, हाथी, शेर और बैल, ठीक है। सबकी जो लिपि है वो ब्राह्मी है, और सबकी जो भाषा है वो कौन सी है? प्राकृत है। और इन स्तंभों में अशोक ने संदेश दिए थे। क्या दिए थे? संदेश। अंतिम मौर्य शासक कौन था? तो इसमें आपके सामने ऑप्शन है कुणाल, देववर्मा, दशरथ, बृहद्रथ। तो वैसे जो अशोक है उसकी मृत्यु के बाद मौर्य वंश का पतन प्रारंभ हो गया था, ठीक है ना। मौर्य वंश का पतन प्रारंभ हुआ और मौर्य वंश का जब पतन प्रारंभ हुआ अशोक की मृत्यु के बाद, तो उसके बाद में अशोक का एक सातवां उत्तराधिकारी था जिसका नाम था बृहद्रथ। ये काफी कमजोर शासक था। एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में बृहद्रथ का सेनापति था पुष्यमित्र शुंग, शुंग वंश का था। उसने बृहद्रथ की हत्या कर दी और मौर्य वंश का अंत किया। तो एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में मौर्य वंश का अंत हुआ था और ये अंत किसने किया था? पुष्यमित्र शुंग ने, जबकि किसकी हत्या की थी? बृहद्रथ की। तो इसलिए इसका ऑप्शन कौन सा आएगा? डी आएगा। अभी अंतिम मौर्य शासक कौन था? बृहद्रथ था, ठीक है ना। तो इतना ही याद रखना है कि अशोक की मृत्यु के बाद में मौर्य वंश का पतन प्रारंभ हो गया था। अशोक का सातवां उत्तराधिकारी था कौन? बृहद्रथ। उसकी हत्या एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में पुष्यमित्र शुंग के द्वारा की गई थी। तो इसके साथ ही मौर्य वंश का अंत हुआ था और पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी। तो इसलिए जो इसका ऑप्शन है वो कौन सा आएगा? डी। अगला क्वेश्चन है, सांची स्तूप किसने बनाया? पहला ऑप्शन है अशोक ने, दूसरा है कनिष्क ने, तीसरा है खारवेल ने और चौथा है हर्षवर्धन। किसने बनवाया था ये आपको पता करना, ठीक है। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, एक क्वेश्चन आया था जिसमें मैंने बताया था कि अशोक के समय जो प्रसिद्ध स्तूप हैं वो कहाँ पे हैं? सारनाथ और सांची में। दोनों स्तूप कहाँ पे हैं? सारनाथ और सांची में। एक तो सारनाथ में, एक सांची में है। और इन दोनों का ही निर्माण किसने करवाया था? अशोक ने, ठीक है। तो इसीलिए इकतीसवें क्वेश्चन का आंसर कौन सा आएगा? ए आएगा कि सांची का स्तूप किसने बनवाया था? अशोक ने। आगे सारनाथ स्तंभ किसका उदाहरण है? मैंने बताया था कि अशोक के जो स्तंभ है वो मुख्यतः सांची लघु स्तंभ है, ये आकृति स्तंभ बोल सकते हैं इन्हें, सारनाथ इनमें पाए गए हैं। वैसे और भी पाए गए हैं, रामपुरवा में भी है वैसे, ठीक है ना। इसके अलावा संकिसा में भी है, ठीक है। इसके अलावा वैशाली में भी है।
ठीक है, तो यहाँ पर पाए गए हैं। तो इनमें प्रसिद्ध है ना वो सांची और सारनाथ वाले हैं। तो इसका मतलब जो सारनाथ स्तंभ है वो एक प्रकार से किसका उदाहरण है, कौन सी कला का उदाहरण है? मौर्यकालीन कला का उदाहरण है। ठीक है, तो इसलिए जो बत्तीसवां क्वेश्चन है उसका आंसर ए आएगा, क्योंकि न तो ये गुप्तकालीन कला का है, न मथुरा कला का है, न ही गांधार कला, इसलिए इसका आंसर कौन सा आएगा? ए। मौर्य शासन के बारे में क्या गलत है? शैव धर्म राजकीय धर्म बन गया, भारत का इजिप्ट तथा सीरिया के साथ संबंध था, दास प्रथा का काफी प्रचलन था, विदेशी यात्री भारत में आए। ये चार ऑप्शन है। जैसे मैंने आपको बताया था कि जो चंद्रगुप्त मौर्य है उसने ग्रहण किया था कौन सा धर्म? जैन धर्म। ठीक है, इसके बाद में अशोक है, उसने कौन सा धर्म ग्रहण किया था? बौद्ध था अशोक का एक संप्रति, उसने भी किया था जैन धर्म। तो इस तरह से अलग अलग धर्म धर्म ग्रहण कर रहे थे। इसका मतलब फिक्स है कि ये किसी एक धर्म से संबंधित नहीं थे। तो ये जरूर है इजिप्ट तथा सीरिया के साथ संबंध था, दास प्रथा भी प्रचलित थी क्योंकि कौटिल्य ने वर्णन किया है, विदेशी यात्री भी भारत में आया था, ये भी इसमें वर्णन है। इसलिए जो इसका आंसर होगा वो कौन सा होगा? ए होगा। शैव धर्म राजकीय धर्म मौर्य काल के समय नहीं था, इसलिए तैतीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? ए आएगा। फिर कालसी किसके लिए प्रसिद्ध है? गुप्तकालीन मंदिरों मंदिरों के लिए, फारसी सिक्कों के लिए, अशोक के शिलालेखों के लिए, बौद्ध चैत्यों के लिए। चार ऑप्शन है। गुप्तकालीन मंदिर है यहाँ पे, या फारसी सिक्के प्रसिद्ध हैं, या अशोक के शिलालेख प्रसिद्ध हैं, या बौद्ध चैत्य प्रसिद्ध है। तो मैंने बताया था आपको कि जैसे शाहबाजगढ़ी, मानसेहरा, कालसी, सोपारा, गिरनार, दौली और चौगढ़, यहाँ पे बने हुए हैं अशोक के शिलालेख। क्या लिखे गए हैं? अशोक के शिलालेख है यहाँ पे। इसका मतलब कालसी में भी क्या है? शिलालेख है। तो इसलिए कालसी किसके लिए प्रसिद्ध है? अशोक के शिलालेख के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है ना। इसलिए जो चौंतीसवां क्वेश्चन है उसका आंसर कौन सा आएगा? सी आएगा कि कालसी प्रसिद्ध किसके लिए है? अशोक के शिलालेख के लिए। ये चौंतीसवें क्वेश्चन का आंसर है। पैंतीसवां भी अशोक के शिलालेख से हमें क्या जानकारी मिलती है?
तो अशोक का जो दूसरा शिलालेख है इसमें दक्षिण विजय का वर्णन, साम्राज्य विस्तार की जानकारी मिलती है। अशोक के तीसरे और पांचवें लेख में धम्मा मात्र युक्त रज्जुक इनका वर्णन है, तो प्रशासकीय नीति मिलती है। धार्मिक विचार तो मिलते ही हैं, जैसे कि जो अशोक का एक लघु शिलालेख है भाबरू, इसमें दरअसल बताता है वो बौद्ध धर्म के बारे में कि मैं बुद्ध धर्म और संघ में विश्वास रखता हूँ, ये लिखा है। तो इसका मतलब ये कौन से धर्म के बारे में घोषणा कर रहा है, बौद्ध धर्म की घोषणा कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए इसका जो आंसर है तो मतलब धार्मिक विचारों का भी वर्णन मिलता है, तो इसलिए जो इसका आंसर है वो कौन सा होगा, ठीक है ना। तो पैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर है डी, कि अशोक के शिलालेखों से हमें साम्राज्य विस्तार की भी जानकारी मिलती है, प्रशासकीय नीति की भी जानकारी मिलती है, धार्मिक विचारों की भी मिलती है और उपयुक्त सभी है। इसलिए कौन सा आएगा इसमें, उपयुक्त सभी है, डी ऑप्शन, ठीक है। तो डी इसका आंसर हो जाएगा। ये है टोटल पैंतीस क्वेश्चन अपने, ठीक है ना, जिनके बारे में हमने चर्चा की। तो आगे क्लासों में फिर भी पढ़ेंगे। तो आपको यदि Unacademy कोर्स लेना है तो मेरा रेफरल कोड इस्तेमाल कीजिए DPS10। फिर मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए, ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए। इसके लिए आप बेल आइकन भी दबा दीजिए, ठीक है। धन्यवाद। धन्यवाद। This is your academy. Subscribe करें जल्दी से। धन्यवाद।